थाने की टेबल पर रखी चांदी और थाने के बाहर पुलिस गिरफ में पांच लूटेरे आगरा पुलिस की ये वो काम्याबी है जिसकी पूरे आगरा में चर्चा हो रही है आगरा के थाना सदर शेत्र में 19 जन्वरी को हुई चांदी लूट की वारदात का खुलासा करते हुए पुलिस ने पांच लूटेरों के हाथों में हटकड़ी पहना दी है एक संसरी खेज वारदात हुई जिसमें करीज 11 वेजे इन में कोरियर कंप्रीर जो परीज दोसों किलो चांदी लेकर अपने गाड़ी में जा रहे थे उनके फिरमचारी उनकों बदमाशों ने अपनी गाड़ी आगे लगा कर उसमें से चांदी को और वागी कुछ चीज़ों को लूटा तब काल SSP आगरा के नेतरतु में पांच टीमों को लठन किया गया जिसमें SPC, ASP और बाकी अधिकारी शामिल थे उनके दोरा लगातार फिछले आठ जिन में कड़ी महलत कर Human Intelligence, Technical Intelligence और CCTV इत्यादी के आधार पर इस गैंग के बारे में जानकारी प्राप्त की गई और इस गैंग की जानकारी और इनको पकड़ने के लिए इन्होंने चार स्टेट्स में इनका जानकारी प्राप करते वे चार स्टेट्स तक पहुँचे यूपी में, दिल्ली में, हर्याना में और जम्मू काश्मीर तक पहुँचे कल रात को हमारे यूमन इंटेलिजेंस के बेसिस पर पांच अपरादियों को जिनके पीछे लगे हुए थे, उनको गरफतार किया गया है 19 जन्वरी को हुई इस लूट के बाद पुलिस के हाथ पाउं फूल गए थे, पुलिस पर इस केस को जल से जल क्रैक करने का दबाव था, आखर में ये दबाव काम आया और पुलिस ने पांच आरोपियों को धर दबोचा इसमें एक व्यक्ति अगर आप में देखा होगा तो एक व्यक्ति जो है इसमें रामू और राम प्रकाश है जो की एक डेंटिस्ट की दुकान पे काम करता था और इस डेंटिस्ट की दुकान जहाँ पर घटना स्थल है जहाँ पर एक गोडाउन है गोलियर कमपनी का उसके बिलकुल पास में उसने ही इस घटना के बारे में जानकारी अपने साथियों को और 자थियों के माधियम से बाकी गैनकी मेंबर को दी इन गैनक COR Benn कि ममन ने यहाँ पर आकर तीन चार दिन दहिंगी गी और उसके वाद हैस घंणा को पुलिस ने आरोपियों के पास 137 किलो चांदी अवैद हधिया और अन्य सामान बरामत किया है पुलिस ने इन लुटेरों को पकड़ने के लिए पांच टीम बनाई थी हर टीम ने अलग-अलग एंगल पर जाच कि तो एक फर्जी नंबर की गाड़ी का पता चला जिसकी पड़ताल करते करते पुलिस के हाथ इन लुटेरों के गिरेबा तक पहुच गए बिरो रिपोर्ट नबदीब तुड़े